Welcome to my channel Shikha's kitchen channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज आपके साथ एक ऐसी रेमेडी शेयर कर रही हूँ जो कि आपको Joint Pain से तुरंत ही राहत दिलाएगी। हड्डियों में होने वाला कोई सा भी दर्द, चाहे वह घुटनों का दर्द हो, कमर का दर्द हो, या फिर आपके शरीर में नसों की कमजोरी हो या वेरिकोज वेन की परेशानी हो, आज मैं आपके साथ एक ऐसे औषधीय पत्ते के बारे में जानकारी शेयर कर रही हूँ दोस्तों, जो कि कई बीमारियों की दवा है। और ये जो पत्ता है दोस्तों, जिसे आप देखकर आप समझ गए होंगे, ये है तेज पत्ता। बहुत ही ज़्यादा इसकी मेडिसिनल प्रॉपर्टी होती है। हम सब के रसोई घर में ये तेज पत्ता रहता है। खाने के स्वाद, खाने की सुगंध को बढ़ाने के साथ ही साथ बहुत सी दवाई को बनाने में भी तेज पत्ते का इस्तेमाल किया जाता है। आयुर्वेद में भी बे लीफ का बहुत ज़्यादा महत्व है। हमारे सौंदर्य के लिए, हमारे सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद होते हैं तेज पत्ता। यदि बहुत ज़्यादा बाल झड़ते हैं, हेयर फॉल होता है, बाल लंबे नहीं हो रहे हैं, डेंड्रफ की समस्या है, तेज पत्ते का तेल कुछ दिन लगा लें, बाल झड़ना बंद हो जाएंगे। उसी तरह से आपके जोड़ों में हड्डियों से संबंधित कोई भी परेशानी है, चाहे आपके नसों में ब्लॉकेज की परेशानी है, नसों में सूजन है या नसों में कमजोरी है, तेज पत्ते के तेल से मालिश करें, तुरंत ही नसों की कमजोरी दूर होगी और नसों का जो सूजन है वह भी कम होगी। घुटने में दर्द है, कमर में दर्द है, धूप में बैठकर इस तेज पत्ते के तेल से मालिश कर लें। उसके साथ ही साथ तेज पत्ते की चाय को भी जरूर पिएं। सारी चीज़ें इस वीडियो में शेयर करूंगी दोस्तों। वीडियो अच्छा लग जाए तो वीडियो को एक छोटा सा लाइक जरूर दें, साथ ही साथ मेरे चैनल Shikha's Kitchen को सब्सक्राइब जरूर करें। तो यहाँ पर मैंने चार से पाँच तेज पत्ते की पत्तियों को इस तरह से तोड़ लिया है। आप चाहें तो इसे चाकू से काट भी सकते हैं, वैसे पत्तियां टूट जाती हैं आसानी से। तो सबसे पहले आज मैं आपको इसमें बताने वाली हूँ दोस्तों, तेज पत्ते का तेल कैसे बनाएं, जो कि आपको Arthritis, गठिया की परेशानी से तुरंत ही आराम दिलाएगा। खासकर ठंड के मौसम में हमें जोड़ों के दर्द की शिकायत बहुत ज़्यादा रहती है, जकड़न अकड़न होती है मांसपेशियों में, और साथ ही साथ इस तेल को आप सर्दी खांसी में भी यदि बच्चों की छाती पर लगाएंगे ना दोस्तों, कफ की परेशानी को दूर करेगा। तेज पत्ते का तेल बनाने के लिए आप यहाँ नारियल का तेल ले सकते हैं, आप सरसों का तेल ले सकते हैं, आप तिल का तेल, तिल का तेल जिसे कि इंग्लिश में हम लोग सेसमे सीड कहते हैं, आप सेसमे सीड ऑयल भी ले सकते हैं। हड्डियों की सूजन को दूर करने के लिए, जोड़ों के दर्द से आराम पहुंचाने के लिए तिल का तेल बहुत फायदेमंद है। परंतु आज यहाँ पर मैंने नारियल का तेल का इस्तेमाल किया है, क्योंकि नारियल का तेल हम सभी के घर पर रहता है।
आप अपने पसंद के अनुसार ऑलिव ऑयल भी ले सकते हैं। तो तेज पत्ते को इसमें डुबाकर आपको कम से कम तीन से चार दिन तक के तेज पत्ते को ऐसे ही छोड़ देना। आप चाहें तो किसी कांच के जार का इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि धूप में अच्छी तरह से ये तेल पक जाए और तेज पत्ते के सारे पोषक तत्व इस ऑयल में आ जाएँ। और इस तेल से अब आपको मालिश करना है। परंतु अभी इसमें हम एक चीज़ और भी ऐड करने वाले हैं जो कि हमारे दर्द को तुरंत ही खींच लेगी, और वह है सौंठ, ड्राई जिंजर पाउडर। अदरक को सुखाकर सौंठ को बनाया जाता है और सूखी हुई जो अदरक होती है दोस्तों, उसी को पीसकर जिंजर पाउडर बनाया जाता है। अदरक का पाउडर, सौंठ जो होती है बहुत बढ़िया दर्द निवारक होती है, वात पित्त कफ को शांत करती है सौंठ, और साथ ही साथ जोड़ों की सूजन को, जोड़ों के दर्द को, मांसपेशियों की ऐंठन को तेजी से खींचने का काम करता है सौंठ का पाउडर। जितना ज़्यादा हमारे खाने में फ़ायदेमंद है, हम लोग सौंठ की चाय पीते हैं, दूध में डालते हैं, पानी में उबाल कर सौंठ पीते हैं, जितना फ़ायदेमंद है उससे कई गुना ज़्यादा सौंठ का जब हम तेल में इस्तेमाल करते हैं और सौंठ वाले तेल से मसाज करते हैं तो हमें तुरंत ही Joint Pain से आराम मिलता है। कभी सिर दर्द होता ना दोस्तों, तो आप तेज पत्ते और सौंठ के तेल को थोड़ा सा माथे पर लगा लें, आपका सिर दर्द ठीक हो जाएगा, माइग्रेन की परेशानी ठीक हो जाएगी दोस्तों, इतना ज़्यादा फायदेमंद होता है। साथ ही कफ की परेशानी है, सीने में बहुत ज़्यादा दर्द है, तब भी आप इस तेल को लगा सकते हैं। तो मैंने इस तेल को अभी कांच के जार में इसलिए डाल दिया है ताकि मैं धूप में रख सकूं, और जार का ढक्कन अच्छा टाइट लगा दिया है। रोज़ धूप में रखें, कम से कम तीन चार दिन तो ज़रूर रखें दोस्तों, ताकि धूप की गर्मी से तेज पत्ता और सौंठ का सारा पोषक तत्व इस तेल में आ जाए और ये हमारा बनेगा सौंठ का और तेज पत्ते का तेल, जो कि हमें पुराने से पुराने घुटनों के दर्द, कमर दर्द, हड्डियों की कमजोरी से हमें राहत दिलाएगा। ये देखिए तीन से चार दिन हो चुके हैं दोस्तों, तेल का रंग बदल चुका है। अब मैं इस तेल को अंदर ले आऊंगी। आप चाहें तो इस तेल को छान कर इस्तेमाल करें या बिना छाने भी इस्तेमाल कर सकते हैं आप। तेज पत्ता ऐसे नीचे बॉटल में जमा रहेगा। ये देखिए तेज पत्ते का पौधा, ये मैं आपको दिखाना चाहती थी। मैं एक नर्सरी से खरीद के लेकर आई हूँ। शुरू में इसकी पत्तियाँ हरे रंग की होती हैं और फिर इन पत्तियों को सुखाकर हम तक सूखी हुई पत्तियां पहुंचाई जाती हैं। मार्केट में हमें सूखे हुई पत्तियां मिलती हैं। तो ये देखिए जो तेज पत्ते का तेल है वो बनकर तैयार है। मैंने इसे छाना नहीं है, इसी में पड़े रहने दिया है ताकि धीरे धीरे इसके और पोषक तत्व ऑयल में मिलते जाएं। इस तेल से अब आपको मालिश करना है। अगर तेल बहुत आपको लगता है कि बहुत ठंडा है तो आप चाहें तो गर्म पानी से भरे हुए बर्तन के ऊपर इस तेल की कटोरी को रखें ताकि पानी की गर्मी से, भाप से तेल हल्का गर्म हो जाए। गर्म तेल से आप जहाँ भी हड्डियों में दर्द है, चाहे कई बार हमें अपने उंगलियों के जोड़ों में दर्द होता है, कलई में दर्द होता है, वहाँ पर आप मालिश करें। आपको यदि आपके पैरों की एड़ियों में होता है, पिंडलियों में दर्द है, वेरिकोज वेन की परेशानी है, वहाँ पर भी आप इस तेल से मालिश करें, आपको बहुत आराम मिलेगा। कोशिश करें धूप में बैठकर मालिश करेंगे ना तो धूप की गर्मी से और तेज़ी से आपको आराम मिलेगा। तो ये जो तेज पत्ते का तेल है बहुत फ़ायदेमंद है। इसके अलावा आपको तेज पत्ते का पानी, तेज पत्ते की चाय ज़रूर पीना चाहिए। हड्डियों की अकड़न जकड़न को दूर करता है। कई बार दोस्तों हम सीढ़ी चढ़ते उतरते हमें बहुत तकलीफ होती है, तो हड्डियों के दर्द से आराम मिलेगा। एक गिलास पानी में चार तेज पत्ते डाले हैं, एक बड़ा चम्मच अजवाइन डाल दिया है मैंने। अजवाइन भी बहुत बढ़िया दर्द निवारक होती है। थोड़ा सा गुड़ डाला है मैंने। गुड़ में भरपूर मात्रा में आयरन होता है, फास्फोरस होता है, हमारे शरीर को लिए, हमारे दिल, दिमाग, हमारी हड्डियों को मजबूत बनाता है गुड़ का सेवन। तो ये ड्रिंक को अब चलते हैं गैस की तरफ, उबाल लेते हैं अच्छी तरह से 10 मिनट तक के कम से कम, ताकि अजवाइन और तेज पत्ते के सारे पोषक तत्व इस ड्रिंक में आ जाएं। इसे आपको सुबह टाइम है तो ज़रूर पिएं, खाली पेट पिएं, परंतु जब भी पिए, मान लीजिए सुबह नहीं पी पाते हैं, दोपहर को पी लें, शाम को पी लें आप इसे, या रात को भी आप इसे पी लें, परंतु गरम-गरम ही पीना। बस इस बात का ध्यान रखें, आपको पीना गरम-गरम है। सिप ले लेकर, जैसे आप लोग चाय कॉफ़ी पीते हैं ना गरम-गरम सिप ले लेकर, बिल्कुल वैसे ही इसे पीना है। आप लेकर देखें, शरीर अगर अंदर से स्वस्थ होगा ना दोस्तों, तो छोटी-मोटी बीमारियां हमें होने ही नहीं पाएगी। आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाएगा। साथ ही साथ जो डायबिटिक पेशेंट है वे भी इसे ज़रूर पिएं। वे लोग यहाँ पर गुड़ का सेवन ना करें। जिन्हें जिन्हें हाई बीपी है वे भी इस ड्रिंक को ज़रूर पिएं, बीपी कंट्रोल में रहेगा। तो इसे मैंने छान दिया है, इस ड्रिंक को आप लोग ज़रूर पिएं। ये आपके शरीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाएगा, कई बीमारियों से लड़ने की ताकत आती है इसे पीने से। और साथ ही साथ तेज पत्ते का सेवन करने से अल्जाइमर की बीमारी, जिसे भूलने की बीमारी, उनके लिए भी ये बहुत फ़ायदेमंद है। आपके डाइजेशन को इम्प्रूव करेगा और गले के दर्द, पेट दर्द से भी आपको राहत मिलेगी। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, Shikha's Kitchen चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।